नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News. मैं हूं आपके साथ निमित सिन्हा। नजर डालेंगे खबरों पर। गुजरात चुनाव से पहले वोटरों को लुभाने के लिए आम आदमी पार्टी के प्रमुख अरविंद केजरीवाल कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। बता दें कि केजरीवाल हीरा व्यापारियों की एक सभा को संबोधित कर रहे थे, जहां उन्होंने अपनी जाति का जिक्र करते हुए अपनी पार्टी के फ्री कल्चर का बचाव किया और कहा कि वह एक बनिया है और उन्हें अर्थव्यवस्था को संभालने को लेकर पर्याप्त ज्ञान है। उन्हें थोड़ी बहुत अकाउंट की समझ है। सब कुछ मुफ्त करने के बाद भी दिल्ली की अर्थव्यवस्था शानदार है। गुजरात पर 3.5 लाख करोड़ रुपए का कर्जा क्यों है? क्योंकि उन्होंने सारा पैसा हड़प लिया। इसलिए सब कुछ मुफ्त करने से नहीं बल्कि चोरी करने से अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचता है। International film festival of India यानी आईएफएफआई 2022 में डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री की फिल्म द कश्मीर फाइल्स को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। आईएफएफआई की जूरी हेड और इजरायली फिल्म मेकर नदाव लैपिड ने इसे अश्लील और प्रोपेगेंडा फिल्म बताया है। नदाव ने कहा कि हम सभी डिस्टर्ब हैं कि ऐसी फिल्म को इस समारोह में दिखाया गया है। साथ ही उन्होंने फिल्म बेहद ही वल्गर बताया। वहीं कश्मीरी पंडित विस्थापितों ने इस पर कड़ी आपत्ति जताई है और कहा है कि हमें बहुत दुख है कि हमारे ऊपर इस तरह का बयान दिया गया है और इन लोगों को पता नहीं है कि हमारे साथ क्या आप बीती हुई है। इजरायली फिल्म मेकर के बयान के खिलाफ उन्होंने प्रदर्शन किया। वहीं इजरायल के महावाणिज्य दूत कोबी शोशानी ने लापिद के इस बयान पर कड़ी आपत्ति जताई है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि मैंने कश्मीर फाइल देखी है और इसके कलाकारों से भी मुलाकात की है। मेरी राय नदव लापिद की राय से बिल्कुल अलग है। महाराष्ट्र में नवी मुंबई के मानसरोवर रेलवे स्टेशन के बाहर पार्किंग में खड़ी गाड़ियों में आग लग गई। इस आग में पार्किंग में खड़ी करीब 42 कारें जलकर खाक हो गई। मौके पर पहुंची दमकल विभाग की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया है। बताया जा रहा है कि यहां पर रोज लोग अपनी बाइक पार्क कर ट्रेन से अपने गंतव्य जाते थे। हालांकि अभी पार्किंग में लगी आग के कारणों का पता नहीं चल पाया है। राजधानी में दिल्ली एमसीडी चुनाव के प्रचार जोरों शोरों पर है। पार्टियों के बड़े नेता लोगों से अपने प्रत्याशियों के पक्ष में मतदान करने की अपील कर रहे हैं। वहीं एमसीडी चुनाव में हिजाब का मुद्दा भी उठ चुका है। वार्ड नंबर इक्यासी कुरेश नगर से असदुद्दीन ओवैसी की एआईएमआईएम पार्टी के प्रत्याशी जेबा कुरैशी ने यह मुद्दा उठाया है। उन्होंने एक चुनावी जनसभा में कहा कि उनके निगम पार्षद बनने के बाद वहां के हर स्कूल में छात्राएं हिजाब पहन सकेंगी। इसके साथ ही उन्होंने आम आदमी पार्टी पर भी जमकर निशाना साधते हुए कहा कि केजरीवाल सरकार सिर्फ मुस्लिम और दलित इलाकों में शराब के ठेके ही खुलवा पाई है।
देखिए, आप लोग यहाँ मौजूद हैं और आपने अवाम को देखा है कि अवाम ने हाथ हिला के हाथ हिला के एमआईएम को सपोर्ट किया है और बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब को दलितों ने, मुसलमानों ने अपना लीडर माना है और आने वाली चार तारीख को बहुत भारी मतों से ये वोट डलेंगे और सात तारीख को आप लोग देखेंगे कि हिंदुस्तान का दिल कहने वाला चांदनी चौक, चांदनी चौक का दिल कहने वाला बल्ली मरान और कुरैश नगर की सीट एमआईएम के खाते में जाएगी।
यूपी के शाहजहांपुर में क्राइम का ग्राफ दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है, जहां अपराधियों की हौसले इतने बुलंद हैं कि दिन दहाड़े हत्या कर रहे हैं। ताजा मामला जलालाबाद थाना क्षेत्र के सरैया गांव का है, जहां एक बैग में महिला की लाश मिली, जिसके बाद पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। बताया जा रहा है कि महिला के साथ दुष्कर्म किया गया था, जिसके बाद उसकी गला दबाकर हत्या कर दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम को भेज दिया है और जांच में जुट गई है। बता दें, इससे पहले एक 14 साल की किशोरी का शव भी इसी तरह खेत में मिला था। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहे TNP News के साथ। दीजिए इजाजत, नमस्कार।